नमस्कार जुहार चोत्सगर न्यूज में आपका बहुत बहुत स्वागत है इससे पहले आप न्यूज को कहां से दीख रही हैं कॉमेंट में जरूर बताएं साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बलकुल ना भूले आप पार्टी ने परदेश के कई विदानसवा शेत्रों से परत्याशी उतारे थे इससे देखते हुई लोगसभा चुनाव में भी परत्याशीों को उतारने की संभाबनाय जटाई जा रही थी लेकिन पार्टी ने लोगसभा चुनाव नहीं लड़ने का फैस्ला लिया है आदर्श अचार सहता की उलंगन की तहरे चातर सहता की उलंगन करने का भी मामला सामने आ रहा है चतरस गड़ की बस्तर जिले में कॉंग्रिस की वरिष्ट विधायाक और लोक सभाउमीदवार कवासी लखमा के खिलाफ कथत तोर पर आदर्श अचार सहता का उलंगन करने का मामना दर्च किया गया है चतरसगड़ में नकसलियों ने दी चुतावनी 30 मार्च को बीजापूर बंद का ऐलान चतिसगड की सीटों को लेकर कॉंग्रेस ने उमीदवारों का किया एलान लोगसभा चुनाफ को ले दे के अब केवल अब 24 दिनों का वक्त बचा है इसी चुनाफ को लेकर बीजेबी कॉंग्रेस समीत सभी पार्टियों ने अपनी रणनीती बना रही है तो वहीं इस बार मध फिप्रदेश का लोगसभा चुनाफ काफी दिल चासप होने वाला है कुछ दिन पहले ही चुनावायों के लोगसभा चुनाफ की तारीखों के एलान के बाद पार्टियों ने अपनी तैयारियों में तेजी लाना शुरू कर दिया है चठसगड की सीटों को लेकर कांग्रि पार्टी पदाधिकारियों ने ये जानकारे दी चतिसगड़ में तीन चड़नों में उन्ने सप्रेल, 26 अप्रेल और साथ मही को लोगसभा के लिए मतदान होगा। तथा मतगणना 4 जून को होगी। पार्टी के पदाधिकारियों ने बताया कि पार्टी ने चतिसगड़ की 11 लोग सबसीट में से दस के लिए उमीदवारों की खोशना करती है। लोग सबसीट में से दस के लिए उमीदवारों की खोशना करती है। लोग सबसीट में से दस के लिए उमीदवारों की खोशना करती है। और कामगारों के स्किल सेट में सुधार लाना है। इजरो ने हासल की एक और बड़ी उपलब दी। इजरो ने एक और मील का पत्थर हासल कर लिया है। भारत के सेटलाइट PSLV ने शून कक्षी मलबा मिशन पूरा कर लिया। इससे फाइदा ये हुगा कि अब इजरो ने मिशन के लिए जो भी रॉकेट लॉंच करेगा उसका मलबा अंतरिक्ष में नहीं बिखरेगा। इजरो ने इस मिशन को ऐसे समय में पूरा किया है जब दुनिया भर के बिख्यानिकों के लिए अंतरिक्ष में मलबा एक बड़ी चुनोती बना हुआ है। दिवाईज ने आसान की भुकतान सुवधा सफल रहा पर हो। रेलवे ने कैशले सुवधा में एक और कदम बढ़ाया है। जोनल स्टेशन स्थित यूटियस के साथ नंबर काउंटर में QR कोड स्कैनिंग डिवाईज लगाई गई है। रेलवे की सुवधा ने भुकतान विवस्था के आसान कर दिया है। अब धीरे-धीरे सभी काउंटर और मंडल के अन्य स्टेशनों में भी इसे लागू करने की तयारी की जा रही है। डिजिटल टिक्टिंग मोड को प्रोट साहित करने, सेल्फ टिक्टिंग को बढ़ावा देने, तथा यात्री कतारों की परिशानी का सामना किये बिना टिकेट खरीट सके। बस्तर से भाजपा प्रतियाशी महेश कश्यप ने किया नामांकन। चतरसगड की पस्तर लोगसबा सीट से भाजपा उमीदवार महेश कश्यप ने नामांकन दाखिल किया, हाला कि उन्हों ने अभी एक ही फॉर्म जमा किया है। कल यानि बुधवार को मुख्य मंतरी विश्ण देव साय की मौझूद की में दूसरा सेट दाखिल करने के लिए पहुँचेंगे। भुपेश बोले बैलेट पेपर से चुनाव हुआ तो कॉंग्रेश जीतेगी। चतिसगड की पूर्व मुख्य मंतरी भुपेश बगेल ने सभी कारे करताओं से लोगसभा चुनाव के लिए नामांकन दाखिल करने के लिए कहा है। उन्होंने कहा कि अगर एक सीट से 375 से अधिक प्रत्याशी हुए तो वहां चुनाव एवियम की जगा बैलेट पेपर से हुगा। ऐसे में कॉंग्रेश की जीत निश्यत है। जहास की टकर से डहा 3 किलोमेटर लंबा पुल चला रहे थे 22 भारती अमारिका के बाल्टी मोर्क में करीब 3 किलोमेटर लंबा पुल एक मालवाहक जहास की टकर से डह गया है। इस हाथ से जूड़ी बड़ी जानकारी सामने आई है। बताया जा रहा है कि जहास को 22 भारती चलक दल के सदसे चला रहे थे फिलहाल वे सभी भारती सुरक्षित हैं बाल्टी मोर पुलिस ने कहा है कि इस बात के कोई साक्ष नहीं है कि जहाज ने जानबूच कर इस फांस स्टॉक की ब्रिज को निशाना बनाया जाच जारी है ये तो थी आज की बड़ी खबरे अगर ओष्रियर करना बेल कुला पुली धने बाल